हेलो welcome back, कैसे हो सभी कोडर्स। पिछली वीडियो में हमने बात की थी डाटा टाइप्स के बारे में, जो कि PHP 8 tutorial का पार्ट था डाटा टाइप्स, जिसके अंदर हमने कुछ डाटा टाइप्स के बारे में जाना था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो वो वीडियो पहले देख लीजिए, क्योंकि आगे कई चीज़ें इसके ऊपर डिपेंड रहेंगी। तो यहाँ पे हमने डाटा टाइप्स के बारे में जान लिया था और जो हमें ज़्यादा ज़रूरी थे डाटा टाइप्स उनके बारे में मैंने आपको बताया। कुछ दो डाटा टाइप्स थे, रिसोर्सेज और ऑब्जेक्ट, उसको मैंने एक बार के लिए यहाँ पे हटाया है क्योंकि वो मैं नेक्स्ट थोड़ी सी एडवांस सीरीज में उसमें बात करेंगे। तो यहाँ पे अभी मैं डाटा टाइप्स वाला जो डाटा है एक बार इसको हटा देता हूँ यहाँ से। और आज जो हम बात करने वाले हैं वो Operators के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ Operators, ठीक है। तो आज हम जानेंगे Operators के बारे में, ठीक है। Operators क्या होते हैं, जैसे कि हमें कोई ऑपरेशन परफॉर्म करना हो उसके लिए जो हम कोई सिंटैक्स यूज करते हैं या कोई करेक्टर वगैरह यूज करते हैं या कोई सिंबल यूज करते हैं, उसको हम Operator कह सकते हैं, ठीक है। वो एक Operator रहेगा जिसके थ्रू हम कोई चीज़ ऑपरेशन में का यूज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे Operators का हमें पता लगा कि Operators क्या है। और अब बात करते हैं कितने टाइप्स के Operators हैं। तो मैं यहाँ पर इनके सभी के टाइप्स लिख देता हूँ। सबसे पहला टाइप है हमारा assignment, assignment operator, assignment operator, ठीक है। और दूसरा हमारा Operator है अर्थमेटिक Operator. जैसे कि नाम से ही कंफर्म हो जाएगा आपको कि कौन सा Operator क्या काम करता है। तो यहाँ पर दूसरे का भी टाइप कर देते हैं अर्थमेटिक Operator. और तीसरा हमारे पास यहाँ पे Operator है कंपैरिजन Operator, कंपैरिजन Operator, ठीक है। और फोर्थ हमारा Operator है लॉजिकल Operator. और फिफ्थ हमारा है इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट Operator. और इसके बाद में हमारे पास आते हैं स्ट्रिंग Operators. और यहाँ पे नेक्स्ट हमारा है एरे Operators. और इसके बाद हमारा लास्ट है कंडीशनल Assignment Operators, ठीक है। तो ये कुछ टाइप्स हैं Operators के कि कौन कौन से Operators किस चीज़ के लिए यूज किए जाते हैं। जैसे कि Assignment, Assignment का जैसे हमें पता लग रहा है कि ये कुछ चीज़ें असाइन करने के लिए यूज किया जाता है कि किसी वेरिएबल के अंदर हम कोई वैल्यू पुट कर रहे हैं या कुछ इस तरह की चीज़ें, ठीक है। अर्थमेटिक जैसा कि नाम से ही पता लगता है कि ये मैथ से कुछ रिलेटेड है, जैसे जोड़ घटा गुना भाग मॉडुलस निकालना हो तो उसके लिए हम इसका यूज करते हैं, ठीक है। कंपैरिजन मतलब कोई दो वैल्यू को कंपेयर हम कर रहे हो, ठीक है, तो उसके लिए हम कंपैरिजन Operator का यूज कर सकते हैं। लॉजिकल Operators, लॉजिकल Operators वहां यूज होंगे जहां पर आपको दो या दो से ज्यादा वैल्यूज को कंपेयर करना हो कि वो दोनों चीजें अगर है हमारे पास तो हम उस चीज को रन करें, ठीक है। तो यहाँ पे लॉजिकल Operator थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन इतना भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है कि हम इसका यूज ना कर पाए, ठीक है। इसके बाद में है इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट। जैसा कि नाम से पता लगता है कोई वैल्यू को घटाना या बढ़ाना, ठीक है, तो उसके लिए जो Operator यूज होंगे उनको हम कहेंगे इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट Operators. उसके बाद में होते हैं स्ट्रिंग Operators. पिछली वीडियो में हमने डाटा टाइप्स के बारे में जाना था, तो वहां पे हमारे एक डाटा टाइप थी स्ट्रिंग, ठीक है। तो स्ट्रिंग के लिए जो हम Operators यूज करेंगे, जो हम सिंबल्स वगैरह यूज करेंगे, उसको हम स्ट्रिंग Operator कहेंगे, ठीक है। एरे भी हमने जाना था पिछली वीडियो में, ये भी एक डाटा टाइप्स है, और एरे के लिए जो आपके सिंबल्स वगैरह यूज होंगे, सिंटैक्स यूज होंगे, उसको हम एरे Operator कहेंगे, ठीक है। कंडीशनल Assignment Operator, ठीक है, ये एक अच्छी चीज है, जब आपका कोड वगैरह आपको छोटा करना हो तो उस दौरान इसका यूज किया जा सकता है, काफी हेल्पफुल है ये भी। तो यहाँ पर दो चीजें ऐड की गई है, कंडीशनल और Assignment, ठीक है। तो कंडीशनल मतलब कोई कंडीशन के ऊपर, मतलब कोई एक चीज वहां पर सेटिस्फाई होती हो तभी उस चीज को असाइन करना, ठीक है। तो यहाँ पे कंडीशनल Assignment Operator काफी यूजफुल है, जब हमें कोड को कॉम्पैक्ट बनाना हो तो उसलिए हम इसका यूज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा हम इसकी वीडियो मैं अलग अलग में रखने की कोशिश करूँगा ताकि आपको हर एक चीज़ ईजी तरीके से समझ आए, ठीक है। तो सबसे पहले हम Assignment Operator के ऊपर बात करेंगे। तो यहाँ पर नीचे इसका कोड लिखते हैं। Assignment Operator क्या होता है, हमने पहले वाले वीडियो में हमने देखा था कि वेरिएबल हम कैसे डिफाइन करते हैं, ठीक है। तो हमें यहाँ पे लिखना होता था डॉलर और उसके बाद में वेरिएबल का नाम, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ नंबर वन, ठीक है, इक्वल टू करता हूँ इसको, यहाँ पे मैं कोई वैल्यू लिखता हूँ टेन, ठीक है। तो यहाँ पे जो इक्वल टू हमने यूज किया है वो हमारा है Assignment Operator, ठीक है। तो ये एज ए Assignment Operator काम करेगा कि जो ये टेन वाली जो वैल्यू है वो हमारे नंबर वन वेरिएबल के अंदर ऐड हो जाएगी, ठीक है। तो अगर इसको हम एको करेंगे यहाँ से वेरिएबल किसको, नंबर वन को, और यहाँ से चेक करेंगे हमारे जो आउटपुट कोड को, तो यहाँ पे हमें वो आउटपुट मिल जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से हम कोई भी नंबर असाइन कर सकते हैं या हम कोई स्ट्रिंग असाइन कर सकते हैं, The Test Coder, ठीक है। सेव करेंगे यहाँ से और रिफ्रेश करेंगे तो हमारे पास स्ट्रिंग आ जाएगी, ठीक है। और अगर हमें फ्लोट वैल्यू डालनी हो, फ्लोट वैल्यू हमें पता है कि डेसिमल वाली वैल्यू होती है, तो यहाँ पर हमारा नंबर डाल देते हैं हम ट्वेंटी ट्वेल्व ट्वेंटी, तो यहाँ पर रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पर हमारी वो वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से हम कोई भी Assignment कर सकते हैं किसी भी डाटा टाइप्स की। अगर एरे वगैरह Assignment करनी है हमें, हमें कोई ऑब्जेक्ट असाइन करना है, हमें कोई बुलियन वैल्यू असाइन करनी है, फ्लोट, इंटीजर, स्ट्रिंग, तो सब चीज़ें हम असाइन कर सकते हैं विद द assignment operator के थ्रू, ठीक है। तो यहाँ पर हमें पता लग गया कि हमारा जो Operator है वो है इक्वल टू, ठीक है। इक्वल टू हमारा यहाँ पे क्या कर रहा है, जो यहाँ पे राइट वाली वैल्यू है उसको लेफ्ट वाली के अंदर पुट कर रहा है। ये आपको ध्यान रखना कि जो राइट वाली वैल्यू है यहाँ पे, जो हमारी राइट साइड वैल्यू है, जैसे कि ट्वेल्व ट्वेंटी या कुछ भी हमने कुछ यहाँ पे स्ट्रिंग डाटा टाइप्स या कुछ भी पास किया है, वो हमारी आ जाती है नंबर इस वेरिएबल के अंदर, ठीक है। तो इस तरीके से Assignment Operator काम करता है, काफ़ी हेल्पफुल है। Assignment Operator का सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है और मैक्सिमम आपको कोड में Assignment Operator ही मिलेगा, क्योंकि हमें वैल्यू ऐड करनी होती है किसी वेरिएबल से उठाकर या किसी डायरेक्ट हम कोई वैल्यू पुट कर रहे हैं, तो ये सबसे ज़्यादा यूज होता है, ठीक है। तो Assignment Operator इतना ईजी है कि आपको ईजिली समझ आ जाएगा, इस चीज़ का कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये हमारा Operator था Assignment Operator. नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे अर्थमेटिक Operator की। तो यहाँ पर मैं इसको लिख देता हूँ डन, ठीक है। तो हमारा Assignment Operator हो गया है। इसके बाद में अर्थमेटिक Operator का बारे में हम बात करेंगे और मैं इसके बारे में दोबारा आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि ये सीरीज अगर आप रेगुलर देख रहे हैं तो आपको इसका फायदा होगा, ठीक है। तो अर्थमेटिक Operator के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे और ये वीडियो यहीं पे खत्म करते हैं। तो अगर आपको कोई दिक्कत होती है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। कोडिंग करते रहिए, मजे में रहिए, तब तक के लिए बाय बाय।